आज के मॉड्यूल में हम फाइलम आर्थ्रोपोड्स के Exoskeleton को डिस्कस करेंगे। स्केलेटन बॉडी का स्ट्रक्चर उसके ऊपर ही बेस करता है। स्केलेटन नॉर्मली दो तरह के होंगे, Exoskeleton और एंडोस्केलेटन। Exoskeleton वो है जो कि बॉडी की आउटर साइड पे होगा और एंडोस्केलेटन उसमें आप देख लें जैसे कि ह्यूमन बींग्स के अंदर है। आर्थ्रोपोडा के अंदर Exoskeleton यानी स्केलेटन बाहर की तरफ और इसके मसल्स जो हैं वो अंदर की तरफ होंगे। ये इस Exoskeleton का एनिमल को, आर्थ्रोपोड्स के मुख्तलिफ़ एनिमल्स को फ़ायदा ये है कि ये उसको मुख्तलिफ़ किस्म के एनिमीज़ से बचा के रखता है। इसके अलावा इसके अंदर Exoskeleton जो है उसके ऊपर एक और लेयर होती है जिसको हम कहते हैं क्यूटिकल। क्यूटिकल जो है ये एक इम्पॉर्टेंट मटेरियल से बना होता है जिसको हम कहेंगे काइटन। काइटन इतना सख्त मटेरियल है कि अगर आप उसको हार्ड से हार्ड मशीन में भी डालें तो काइटन जो है वो ब्रेक नहीं होता। इसी वजह से आर्थ्रोपोड्स आपको दुनिया के हर हिस्से में नज़र आएंगे क्योंकि इजीली इनके बॉडी स्ट्रक्चर को काइटन या क्यूटिकल की वजह से डैमेज कोई नहीं कर सकता। इसके अलावा आपने मुख्तलिफ़ आर्थ्रोपोड्स में देखा होगा कि इनकी बॉडी के अंदर शाइनिंग हमें नज़र आती है। अब शाइनिंग की क्या वजह है? ये काइटन या क्यूटिकल जो है इसके अंदर ऐसा मटेरियल है जो कि इनको शाइनिंग, इनके बॉडी कलर, मुख्तलिफ़ किस्म के कलर देगा, मुख्तलिफ़ किस्म के शाइन देगा। अब आर्थ्रोपोड्स जो है इनके मेजर रीज़न सक्सेस की मैंने आपको बताया इसका स्केलेटन है, लेकिन इस स्केलेटन के लिए आर्थ्रोपोड्स जो है उनको एक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है जिसको हम कहते हैं एक्डाइसिस। एक्डाइसिस ये होता है कि जब भी इनकी लाइफ की मुख्तलिफ स्टेजेस होती हैं तो उसमें स्केलेटन को ये शेड ऑफ करते हैं। शेड ऑफ करने के बाद फिर इनकी बॉडी में नया स्केलेटन बनता है। वो जो पीरियड होता है वो इनके लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है। अब चूँकि उस पीरियड में आप समझ लें कि इनके जिस्म पे कुछ भी नहीं होता तो इनकी बॉडी एनिमल्स को ज़्यादा फिजिबल होती है कि उस वक्त उस वक्त इनके ऊपर एनिमल का अटैक ज़्यादा हो सकता है और इनकी सर्वाइवल के चांसेस जो हैं वो भी कम हो जाते हैं। अब स्केलेटन के और क्या-क्या फ़ायदे हैं कि ये इनके स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। काइटन जो है या क्यूटिकल जो है वो इम्परवियस है या इम्परबिएबल सरफेस है कि इसके अंदर वाटर जो है वो एंटर नहीं हो सकता, ना बॉडी के अंदर आ सकता है वाटर और ना बॉडी के बाहर जा सकता है। इसका एनिमल को ये भी फ़ायदा होगा कि बहुत से ऐसे आर्थ्रोपोड्स के एनिमल जो कि ड्राई एरियाज़ में रहेंगे, इनके अंदर से जब बॉडी से वाटर बाहर एवेपोरेट नहीं होगा, वाटर बॉडी में कंजर्व रहेगा, तो इनकी सक्सेस का पीरियड जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। इसके अलावा इसके अंदर ये जो स्केलेटन है इसके साथ बॉडी के मुख्तलिफ मसल्स जो हैं वो अटैच होते हैं। जब बॉडी के मसल इसके साथ अटैच होंगे तो वो एक लिवर के तौर पे काम करते हैं और वो लिवर लाइक स्ट्रक्चर जो है इनकी मूवमेंट में हेल्प करता है। इसकी एक्सीलेंट एग्जांपल आपने ग्रास हॉपर को देखा होगा जो कि मुख्तलिफ़ जगहों से उड़ता हुआ एक पौधे से या एक फसल से दूसरी फसल तक चला जाता है। इसके अलावा Exoskeleton के इस एनिमल को, आर्थ्रोपोड्स के मुख्तलिफ़ एनिमल्स को क्या फ़ायदे हो सकते हैं? बॉडी को कवर करता है और इसकी जो इन्वेजिनेशंस हैं बॉडी वॉल्स की उनको कवर करेगा। बॉडी के end, anterior end, posterior portions जो गट ट्रैक्ट के हैं उसको भी ये स्केलेटन जो है कवर करते हुए तमाम बॉडी के जो इंटरनल सॉफ्ट पार्ट्स हैं उनको ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। अब स्केलेटन का अगर हम डिस्कशन में जाएं कि क्या ये लिविंग है या नॉन लिविंग है, तो स्केलेटन जो है Exoskeleton नॉर्मली ये नॉन लिविंग है और this is usually secreted by a layer which is known as epidermis. और एपिडर्मस जो है this is just below the epi cuticle. Cuticle की आगे फिर मुख्तलिफ इकसाम होंगी, एपी क्यूटिकल, एंडो क्यूटिकल। वो जब भी इसको हम आगे डिटेल में देखेंगे तो इसकी मुख्तलिफ एनाटमी और फिजियोलॉजी हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। अब एपिडर्मल लेयर जो है इसको बाज़ औक़ात हम हाइपोडर्मस भी कह देते हैं। अब हाइपोडर्मस जो है ये भी टिश्यूज से मिलकर बनी हुई है और ये बॉडी के आउटर साइड को कवर करती है with the help of exoskeleton rather than directly expose to water और द एयर. जहाँ पर भी एनिमल रह रहा होगा, जिस हैबिटेट में रह रहा होगा, वाटर में रह रहा है तो और या वो एयर में रह रहा है। इस डायग्राम में आप देखें, अभी जो हमने बात की Exoskeleton की, तो वो hypodermis, this is the basement membrane, hypodermis, cuticle के टू पार्ट्स हैं, एपीक्यूटिकल, प्रोक्यूटिकल। प्रोक्यूटिकल में आ जाएगा पिगमेंटेड प्रोक्यूटिकल जो कि हार्ड है और पिगमेंटेड प्रोक्यूटिकल जो कि लेस हार्ड है। और स्किन से फिर जो स्ट्रक्चर्स अराइज कर रहे हैं इसको हम कहेंगे सीटे। ये सीटे जो है सेंसरी परसेप्शन में इनका इम्पॉर्टेंट रोल होगा। अब इसकी स्किन को अगर आप देखें तो इसमें सारी स्ट्रक्चर की रिजेम्बलेंस जो है वो आर्थ्रोपोड्स के सब Exoskeleton में एक ही जैसी है। अब सबसे बाहर जो है वो इसकी बेसमेंट मेम्ब्रेन, हाइपोडर्मस, जिससे ये सीटें अराइज होते हुए जाएंगे। ये सीटे को आप कंपेयर कर सकते हैं ह्यूमन बींग्स के हेयर से, जिस तरह से वो एपिडर्मस से अराइज करते हुए स्किन से बाहर जाते हैं, इसी तरह से आर्थ्रोपोड्स के अंदर ये सीटें भी एपिड हाइपोडर्मस से अराइज होंगे और यहाँ से बॉडी के सरफेस से बाहर जाएंगे। तो ये Exoskeleton क्वाइट एडवांटेशियस बॉडी का स्ट्रक्चर है जो कि आर्थ्रोपोड्स को सक्सेसफुल एनिमल्स होने में हेल्प करता है, चाहे वो किसी भी हैबिटेट में रह रहे हैं, एयर में, लैंड पर, एक्वेटिक हैबिटेट पर या फ्लाइंग मोड में। तो इसका exoskeleton is an excellent example of arthropods, showing them and largest and successful animals of the group Invertebrata.